गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, चलिए सृष्टि का ऑनलाइन क्लास स्टार्ट करते हैं। बच्चों आज हम लोग पढ़ेंगे सिविक्स का एट चैप्टर जिसका नाम है GENERAL AWARENESS, यानी कि सामान्य चेतना या सामान्य जानकारी। चलिए आगे बढ़ते हैं। बेटर लेट दैन नेवर, देखिए बच्चों लिखा है बेटर लेट दैन नेवर, यानी कि देर आए दुरुस्त आए। While going to school you must have seen several vehicles like bicycles, rickshaws, scooters, motorcycles, car, buses and trucks on the road. देखिए बच्चों बोला जा रहा है कि जब आप स्कूल जाते हैं तब सड़क पर कई वाहनों को देखते हैं, जैसे कि bicycles, rickshaw, scooter, motorcycle, car, bus, truck इत्यादि। In the cities there are too many vehicles which often bring the traffic to a halt. ठीक है, यानी कि शहरों में बहुत अधिक वाहन होते हैं जो अक्सर यातायात को रोकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। You must have also read slogan like this on the road side. ठीक है, यानी कि आपने रोड के साइड में जो स्लोगन लिखे होते हैं उनको पढ़ा होगा। देखिए बच्चों यहाँ पर कुछ स्लोगन दिए गए हैं। बेटर लेट दैन नेवर, यानी कि देर आए दुरुस्त आए। ठीक है, यानी कि दुर्घटना से देर भली। वॉक ऑन द लेफ्ट, यानी कि सड़क के बाएँ चलें। Someone is waiting for you at home, यानी कि घर पर कोई आपका इंतजार कर रहा है। आगे देखते हैं। लिमिटेड स्पीड सेव लाइफ, यानी कि सीमित वेग सुरक्षित जीवन। Traffic is yours, safety is your, यानी कि यातायात आपका, सुरक्षा आपकी। Have you ever been to the busiest road of your city और मार्केट। देखिए बच्चों क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या आप कभी मार्केट और आपके शहर का जो बिजी सड़क है वहाँ पर गए हैं। You must have seen that to reach certain place one has to wait for a long time in the crowd. ठीक है, बोला गया है कि कभी-कभी हम लोगों को कई जगह पहुँचने के लिए, ठीक है, घंटों भीड़ में खड़ा रहना पड़ता है। चलिए आगे देखते हैं। There is a lot of traffic, vehicles are not park properly, buildings material are piled up on the road and stray animals roam on the road. ठीक है, क्योंकि वहाँ लॉट ऑफ ट्रैफिक, क्योंकि वहाँ बहुत भीड़ होती है। ठीक है, व्हीकल्स को प्रॉपरली यानी कि सही ढंग से पार्क नहीं किया जाता है। ठीक है, नॉट प्रॉपरली यानी कि जो व्हीकल्स होते हैं, वाहन होते हैं, उनको अच्छे से पार्क नहीं किया जाता है। Buildings material are piled up on the road and stray animals roam on the road. ठीक है, यानी कि भवन निर्माण या अन्य सामग्रियों का सड़क पर बिखरे रहना और आवारा मवेशियों का सड़क पर घूमना। ठीक है, आगे देखते हैं। People drive rashly and take shortcut even if they are on the wrong side in order to reach early. ठीक है, बोला जा रहा है कि लोग जल्दबाजी में गाड़ी चलाते हैं और शॉर्टकट ले लेते हैं, भले ही वे जल्दी पहुंचने के लिए गलत साइड पर हों। This can lead to serious accident. ठीक है, इससे गंभीर दुर्घटना हो सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
To reduce the pressure of the traffic and to walk safety on the road certain rules have been made. देखिए बच्चों, बोला जा रहा है कि यातायात को यातायात का जो प्रेशर है, है ना, यानी कि यातायात के इस दबाव को कम करने के लिए और सड़क पर चलने के लिए कुछ नियम बनाए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए, we should walk on the left side on the road. ठीक है, यानी कि हमें सड़क के लेफ्ट साइड में चलना चाहिए। If you walk on the wrong side, यदि आप गलत साइड पर चलते हैं, you will find many difficulties. ठीक है, तो आपको कई समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। ठीक है, बोला जा रहा है कि यदि आप गलत दिशा की ओर चलेंगे तो स्वयं समझ जाएंगे कि चलने में असुविधा हो रही है। आगे देखते हैं, What is the road safety week, यानी कि सड़क सुरक्षा सप्ताह क्या है। Road safety week is celebrated whereby information is given regarding rules of the traffic. देखिए बच्चों, बोला जा रहा है कि सड़क सुरक्षा सप्ताह, ठीक है, यातायात के नियमों के संबंध में जानकारी देने के लिए मनाया जाता है। आगे देखते हैं, Accident can be avoid if this rules are followed. ठीक है, बोला जा रहा है कि इन रूल्स का, इन जो रूल हैं, है ना, जो नियम है, उनको फॉलो करके आप एक्सीडेंट से बच सकते हैं। The smallest vehicles on the road is the two wheelers. Those who rides two wheelers are more likely to meet accident because a two wheelers can easily get imbalanced. देखिए बच्चों, बोला जा रहा है कि सड़क, ठीक है, जो सड़क पर जो वाहन होता है, है ना, उसमें जो दोपहिया वाहन है तो है वो सबसे छोटा वाहन है। ठीक है, यानी कि सड़क पर सबसे छोटा वाहन आपका दोपहिया वाहन है। दुर्घटना में सबसे अधिक क्षति दोपहिया वाहन एवं उसके चालक को ही उठानी पड़ती है। ठीक है, क्योंकि दोपहिया वाहन क्या हो जाते हैं, असंतुलित हो जाते हैं। ठीक है, यानी कि दोपहिया होने के कारण असंतुलित असंतुलित होने वाला वाहन भी यही है। आगे देखते हैं, Therefore while driving in vehicles keep in mind the following. ठीक है, बोला जा रहा है कि यदि आप ड्राइविंग करें, है ना, किसी वाहन को ड्राइविंग करें तो नीचे दी गए जो बातें हैं, है ना, उनको अपने माइंड पे रखें। देखिए बच्चों, फर्स्ट है do not drive fast, check your speed and watch the condition of the road, otherwise the fast speed can take your life. ठीक है, बोला गया है do not drive fast, यानी कि गाड़ी तेज ना चलाएं। Check your speed and watch on condition of the road. ठीक है, यानी कि सड़क के हालात देखते हुए नियंत्रित रफ्तार में चलिए। ठीक है, कहीं ऐसा ना हो कि आपकी तेज रफ्तार ही आपकी प्राण ले बैठे। आगे देखते हैं, सेकेंड दिया है बच्चों, two wheelers drive driver and person sitting behind should use helmet. ठीक है, यानी कि दोपहिया वाहन चालक एवं पीछे बैठने वाला व्यक्ति दोनों अनिवार्य रूप से हेलमेट का उपयोग करें। थर्ड है do not race with any car, यानी कि किसी कार के साथ रेस ना करें। Do not overtake where not allow, ना ही आप ओवरटेक करें। ठीक है, ओवरटेक यानी कि किसी वाहन से आगे बढ़ने की कोशिश ना करें। ठीक है, क्योंकि ये नॉट अलाउड है। ठीक है, यानी कि सड़कों पर ओवरटेक करने की मनाही है। आगे देखते हैं four, at every turn junction and slope go at a slow speed and remember to give the indication of the traffic. ठीक है, बोला जा रहा है कि एट एवरी टर्न यानी कि जो मोड़ रहते हैं, ठीक है, यानी कि प्रत्येक मोड़ पर जंक्शन यानी कि चौराहा और स्लोप यानी कि जहाँ पर उतार उतार रहता है, ठीक है, जहाँ पर की सड़कें उतार रहती हैं वहाँ पर स्लो स्पीड यानी कि धीमी गति से वाहन चलाना चाहिए। And remember to give the indication to the traffic. ठीक है, बोला जा रहा है कि जो ट्रैफिक होता है, है ना, जो ट्रैफिक होता है उनके जो इंडिकेशन रहते हैं, है ना, उनको याद रखिए। Follow the indication give given by the traffic police, give indication clearly and on time. ठीक है, बोला जा रहा है कि ऐसी जगह पर ट्रैफिक को इशारा देना ना भूलें। ठीक है, जहाँ ट्रैफिक मैन हो वहाँ उसके इशारे से चलें। नेक्स्ट देखते हैं five, if pedestrians are crossing the road. देखिए बच्चों, पीडेस्ट्रियंस यानी कि जो पैदल चलने वाले होते हैं, है ना, जो पैदल हो पैदल यात्री होते हैं, जब वो रोड क्रॉसिंग करते हैं, ठीक है, stop the car and let them cross. ठीक है, तब आप अपनी कार स्टॉप कर लें और उन्हें पार करने दें। ठीक है बच्चों, जब पैदल पैदल चलने वाले व्यक्ति रोड क्रॉस कर रहा हो तब आप अपना वाहन स्टॉप करें और उनको क्रॉस करने दें। आगे देखते हैं सिक्स दिया है बच्चों, always walk on the left side of the road, यानी कि हमेशा लेफ्ट साइड पर चलें। Do not cross the centre line, यानी कि सेंटर लाइन को क्रॉस ना करें। If there are footpath on the side of the road walk on them, यदि सड़क के किनारे फुटपाथ है तो आप उस पर चलें। You will feel more comfortable and safe, यानी कि आप कंफर्टेबल महसूस करेंगे, सेफ यानी कि सुरक्षित महसूस करेंगे। Feel crossing a road, sorry before crossing a road look to your right and left. ठीक है, यानी कि जब आप रोड क्रॉस कर रहे हो, है ना, तो उससे पहले आप लेफ्ट और राइट साइड को ज़रूर देखें। आगे देखते हैं, there are traffic signals and zebra crossing in cities to ease the traffic. ठीक है, बोला गया है कि यातायात को इजी बनाने के लिए शहरों में ट्रैफिक सिग्नल और जेब्रा क्रॉसिंग की सुविधा होती है।
Roads should be crossed at the zebra crossing when the red signal is on. ठीक है, बोला जा रहा है कि रोड पे जो सिग्नल पाया जाता है बच्चों, सभी जानते हैं सिग्नल होते हैं, तो जब रेड सिग्नल हो तभी आप जे, जेब्रा क्रॉसिंग से रोड को पार करें। आगे देखते हैं, zebra crossing is for the pedestrians. ठीक है, यानी कि जो जेब्रा क्रॉसिंग है वो, वो पेडेस्ट्रियंस यानी कि पैदल, पैदल चलने वालों के लिए होता है। Green signal with a picture of a child, child means that you can cross the road. ठीक है, बोला जा रहा है कि ग्रीन सिग्नल के साथ यदि चाइल्ड का पिक्चर है, है ना, तो इसका अर्थ है कि आप रोड को क्रॉस कर सकते हो। आगे देखते हैं, the different symbols of the traffic on the road help in making our journey safe and comfortable. ठीक है, यानी कि डिफरेंट टाइप के जो सिम्बॉल होते हैं, है ना, ट्रैफिक के जो सिम्बॉल होते हैं वे हमारा जो जर्नी है, है ना, उसको सेफ और कंफर्टेबल बनाते हैं। चलिए आगे देखते हैं, from time to time the scouts and guides of your school help in controlling traffic. Discuss and find out how they help the traffic department. समय समय पर आपके विद्यालय के जो, अ, स्काउट गाइड्स होते हैं, स्काउट एंड गाइड्स, ठीक है, यानी कि आपके विद्यालय के स्काउट गाइड के विद्यार्थी समय समय पर यातायात नियंत्रण में सहयोग प्रदान करते हैं। आगे लिखा है discuss and find out how they help the traffic department. ठीक है, यानी कि चर्चा कर पता करें कि वे किस प्रकार यातायात विभाग को सहयोग करते हैं। ठीक है बच्चों, तो आप पता करें कि किस तरीके से स्काउट गाइड के विद्यार्थी यातायात विभाग को सहयोग करते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आगे पढ़ेंगे, तब तक आप इस वीडियो को पढ़िए, समझिए। नेक्स्ट वीडियो में आगे पढ़ेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।